Hello friends, welcome to our channel fiziks point academy. Previous class में हमने किरचॉफ के नियमों के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने वहाँ पे आपको बताया था कि किरचॉफ के दो नियम होते हैं, किरचॉफ का धारा नियम और किरचॉफ का वोल्टता नियम। आज जो हम उसी से आगे जो पढ़ने जा रहे हैं, जो टॉपिक है वो है अंतरित प्रतिबाधा या ट्रांसफ़र इम्पीडेंस। अंतरित प्रतिबाधा या ट्रांसफ़र इम्पीडेंस क्या होता है उसी को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो देखो, जैसे मान लेते हैं ये एक नेटवर्क है, इसके ये दो इनपुट टर्मिनल हैं, इसके ये दो आउटपुट टर्मिनल हैं। तो कई बार क्या होता है, जैसे इनपुट टर्मिनल के I one धारा आपने प्रवाहित की तो जो आउटपुट जो टर्मिनल है उसके सिरों पर विभवांतर वी टू हो, या इसका उल्टा केस भी हो सकता है, जैसे आपने आउटपुट जो टर्मिनल है उसमें आई टू धारा प्रवाहित की तो इनपुट जो टर्मिनल है इसके सिरों पर विभवांतर वी वन हो। तो आई वी वन और आई टू का अनुपात, या ऐसे कहें वी टू व I one का जो अनुपात है वो ही क्या कहलाता है, वो ही क्या कहलाता है, सॉरी एक मिनट, वो ही अंतरित प्रतिबाधा कहलाता है। तो यहाँ पे यही बात कही गई है कि किसी जाल के एक लूप में, पास या लूप एक ही बात होती है, किसी जाल के एक लूप में लगाई गई वोल्टता वी वन के कारण, मतलब एक लूप में आपने वोल्टेज वी वन अप्लाई की के कारण दूसरे पास या लूप में धारा आई टू, उत्पन्न धारा आई टू का जो अनुपात है ना, उसे ही क्या कहते हैं कि अनुपात को परिपथ की अंतरित प्रतिबाधा कहते हैं, परिपथ की अंतरित प्रतिबाधा कहते हैं। अब जबकि हम यहाँ पे केस लेके चलेंगे, जबकि परिपथ के अन्य सभी वोल्टता स्रोत हटा लिए हों, मतलब जब हम अंतरित प्रतिबाधा जब भी हमें निकालनी होगी तो कोई भी जैसे नेटवर्क है उसमें केवल एक ही वोल्टेज सोर्स होगा, इसके अलावा सभी जो वोल्टेज सोर्स हैं उनको हम हटा लेंगे। ये ये कहना चाह रहा है। तो उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे से यहाँ पे आपको समझ में आया होगा कि मान किसी भी जाल के, कोई भी जाल है उसके एक लूप में आपने वी वन वोल्टेज लगाई, अब उस वी वन वोल्टेज के कारण दूसरे लूप में जो वी आई टू धारा उत्पन्न हुई, तो वी वन और I one का जो अन, आई टू का जो अनुपात है वही कहलाता है जेड टी, ट्रांसफ़र इम्पीडेंस।
तो जेड टी वन बराबर देखो यहाँ पे दे रखा है वी वन बटे आई टू। अब देखो ये कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है, आप ऐसे भी कर सकते हैं वी टू बटे आई वन। अब देखो अंतरित जो प्रतिबाधा होती है ना वो दो प्रकार की होती है, एक तो होती है उत्क्रम अंतरित प्रतिबाधा, उत्क्रम अंतरित प्रतिबाधा, और एक होती है अग्र अंतरित प्रतिबाधा, अग्र अंतरित प्रतिबाधा। वो हम आगे पढ़ेंगे, अभी तो आपको केवल यही याद रखना है कि अंतरित प्रतिबाधा किसे कहते हैं, कि जब किसी जाल के एक लूप में V1 वोल्टेज आरोपित करने के कारण दूसरे लूप में I2 धारा उत्पन्न हो, तो V1 और I2 का जो अनुपात है उसे ही क्या कहते हैं, अंतरित प्रतिबाधा। आपको बस इतना ही याद रखना है अभी तो। नेक्स्ट जो हमारा जो टॉपिक है वो है चतुर टर्मिनल जाल या चार टर्मिनल जाल। देखो चतुर टर्मिनल या चार टर्मिनल एक ही बात है, अंग्रेजी में बात करें तो Four-terminal Network. अब देखो Four-terminal Network क्या होता है, अब इसकी डेफिनेशन यहाँ पे दे रखी है कि वह सम्मिश्र जाल, वह सम्मिश्र या जटिल जाल, मतलब चतुर जो टर्मिनल जाल होगा एक जटिल जाल होगा। जटिल क्यों होगा? क्योंकि उसमें बहुत सारे इलेक्ट्रिक एलिमेंट होंगे, बहुत सारे एनर्जी सोर्सेस होंगे। जाल के हम परिभाषा पहले पढ़ चुके हैं। तो वह सम्मिश्र जाल जिसमें दो निवेशी और दो निर्गत टर्मिनल हो, अर्थात कुल चार टर्मिनल हो, तो वह चतुर टर्मिनल जाल कहलाता है। मतलब वह सम्मिश्र जाल जिसमें दो तो निवेशी टर्मिनल हो और दो निर्गत टर्मिनल हो, ओवरऑल कहें कि कुल चार टर्मिनल हो, तो उसको कहते हैं चतुर टर्मिनल जाल। तो उम्मीद करता हूँ आपको चतुर टर्मिनल जाल की परिभाषा आपको क्लियर हुई होगी। इससे आगे हम पढ़ रहे हैं, इसमें अनेक प्रतिरोध, प्रेरकत्व, संधारित्र आदि हो सकते हैं। मतलब कोई भी नेटवर्क होता है उसमें हमने आपको पहले भी बताया था कि उसमें अनेक प्रतिरोध होते हैं, प्रेरकत्व होते हैं, संधारित्र होते हैं, इनसे ये मिलकर बना होता है। अब देखो चतुर जो टर्मिनल जाल है उसका ब्लॉक डायग्राम आपके सामने दिखाया गया है कि ये आपको ऐसे कैसे बनाना है आपकी नोट्सों के अंदर। ये एक ब्लॉक डायग्राम है चतुर टर्मिनल जाल का, जिसके अंदर दो तो निवेशी टर्मिनल हो गए आई वन, ये दो निवेशी टर्मिनल हो गए, इसको वन दे दो, इसको टू दे दो, और ये दो निर्गत टर्मिनल हो गए, ये थ्री और ये फोर।
और निवेशी जो टर्मिनल है इसमें प्रवाहित धारा I one और इसके सिरों पर उत्पन्न जो विभवांतर है वो वी वन. निर्गत जो टर्मिनल है इसमें प्रवाहित धारा आई टू और इसके सिरों पर उत्पन्न विभवांतर वी टू है। तो ये डायग्राम भी आप अच्छे से बना लेंगे। ये है निवेशी टर्मिनल, ये है निर्गत टर्मिनल। अंग्रेजी में लिखना इनपुट टर्मिनल, ये है आउटपुट टर्मिनल। अब देखो चतुर्थ टर्मिनल जाल की जो अध्ययन जो किया जाता है वो इसके पैरामीटर की फॉर्म में किया जाता है। तो नेक्स्ट जो हमारा जो टॉपिक है चार टर्मिनल जाल के प्राचल या parameter of a four terminal network, मतलब जो चार टर्मिनल नेटवर्क है उसके पैरामीटर क्या हैं। अब देखो इसके तीन पैरामीटर हैं। पहले को बोलते हैं जेड पैरा, जेड प्राचल या Z-parameter, दूसरा है वाई प्राचल और तीसरा है एच प्राचल। तो जेड जो प्राचल है इसको बोलते हैं खुला परिपथ प्रतिबाधा प्राचल, खुला परिपथ प्रतिबाधा प्राचल। अब ये क्यों बोलते हैं ये सारे आगे क्लियर होंगे सारे। वाई जो प्राचल है इसको बोलते हैं लघुपथित प्रवेश्यता प्राचल, लघुपथित प्रवेश्यता प्राचल। और एच जो प्राचल है इसको बोलते हैं हाइब्रिड प्राचल या संकर प्राचल। एक बार ये भी देख लेते हैं इसको खुला परिपथ क्यों बोलते हैं। देखो जब भी किसी भी टर्मिनल में प्रवाहित धारा का मान जीरो हो जाए, कोई किसी भी टर्मिनल में धारा का मान जीरो हो जाए, तो धारा का मान जीरो कब होगा? जब वो परिपथ क्या होगा, खुला होगा। जब वो परिपथ क्या होगा, खुला होगा। और जब वोल्टेज ज़ीरो हो जाए तो वोल्टेज ज़ीरो कब होगी? जब परिपथ क्या होगा, शॉर्ट सर्किटेड होगा, लघुपथित होगा। और जो संकर जो प्राचल है उसमें दोनों केस आ सकते हैं, हो सकता है परिपथ खुला हो और हो सकता है परिपथ लघुपथित हो, इसीलिए इसको संकर प्राचल या हाइब्रिड प्राचल या एच प्राचल कहा गया है। तो जब भी हम जेड प्राचल पढ़ेंगे तो इसमें जो करंट का जो मान है वो हमेशा ज़ीरो लेंगे। कभी इनपुट टर्मिनल हम खोलेंगे, कभी आउटपुट टर्मिनल को हम हटा देंगे, तो इसलिए इसमें धारा का मान ज़ीरो होता है। लघुपथित है इसमें वोल्टेज का मान ज़ीरो होगा, हमेशा याद रखना आपको, इसमें दोनों हो सकते हैं। तो एक एक करके हम पढ़ते हैं। सबसे पहले है जेड प्राचल, जेड प्राचल या खुला परिपथ प्रतिबाधा प्राचल।
अब देखो जेड प्राचल या खुला परिपथ प्रतिबाधा प्राचल क्या होता है उसको हम यहाँ पे देख रहे हैं। अब देखो जेड जो प्राचल है उसमें I one और आई टू जो हैं इनको हम स्वतंत्र चर लेंगे और वी वन और वी टू जो हैं इनको हम परतंत्र चर लेंगे। तो एक बार इसकी बेसिक ये देख लें। तो यदि I one I to को स्वतंत्र, और जबकि हम जब हम वाई प्राचल पढ़ेंगे तब उसका उल्टा लेंगे, वी वन और वी टू को तो हम लेंगे स्वतंत्र चर और I one और आई टू को लेंगे परतंत्र चर। यह आपको याद रखना है कि जब हम जेड प्राचल पढ़ते हैं तो किसको स्वतंत्र चर और किसको परतंत्र चर लेना है। अब देखो इसमें देखो जब हम जेड प्राचल पढ़ते हैं तो I one I to को क्या लेते हैं, स्वतंत्र चर। यदि I one व आई टू को स्वतंत्र चर मान लें तो निवेशी व निर्गत वोल्टता वी वन वी टू को इसके फलन के रूप में, फलन के रूप में तभी लिखते हैं जब वो उस पर डिपेंड हो, के रूप में निम्न प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। तो वी वन देखो परतंत्र चर है, डिपेंडेंट वेरिएबल है, वी टू भी क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है, I one I to क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। तो वी वन जो है उसको किसके फंक्शन के रूप में लिखेंगे, I one I to के, और वी टू है उसको भी I one और आई टू के फंक्शन के रूप में लिखेंगे। अब देखो आप इसके साथ के साथ नोट्स भी बनाते चलें तो बहुत अच्छा रहेगा। अब देखो यदि परिपथ में कम मान की प्रत्यावर्ती वोल्टता या धारा प्रयुक्त करने पर, मतलब इसमें आप कम मान की धारा या वोल्टता प्रयुक्त कर रहे हैं तो इस वोल्टेज में और करंट में जो परिवर्तन होगा वो भी क्या होंगे, अल्प परिवर्तन ही होंगे। मान लो आप कोई वोल्ट टर्म नेटवर्क है उसमें कम मान की वोल्टेज या धारा सोर्स यूज़ कर रहे हैं तो उसमें जो परिवर्तन होगा ना इसमें वी और आई में, वो भी क्या होंगे, अल्प होंगे। परिवर्तन जब भी हमें लेना हो तो उसको क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो देखो डी वी वन, डी जब जैसे वी वन है ये किसका फंक्शन है, I one और आई टू का। अब देखो वी वन केवल I one का, जैसे वी वन बराबर I one होता, केवल इसका फंक्शन होता ये, तो हम ऐसे लिख देते। देखो कैसे लिख देते हैं, जैसे इसमें अल्प परिवर्तन किया हमने, जैसे डी वी वन बनाया तो डी एफ आई वन ऐसे बन जाता। लेकिन ये I one और आई टू दोनों का फंक्शन है, तो जब हम डी वी वन लिखेंगे ना तो एक बार तो चेंज केवल I one में होगा, I one तो एक बार जो चेंज होगा वो केवल I one के रेस्पेक्ट में होगा और एक बार जो चेंज होगा वो केवल आई टू के रेस्पेक्ट में होगा। तो देखो यहीं पे देख रहे हैं, यदि परिपथ में कम मान की प्रत्यावर्ती वोल्टता तथा धारा प्रयुक्त करने पर उत्पन्न परिवर्तन, तो देखो जब डी वी वन लिखेंगे तो देखो एक मिनट इसको ऊपर दोबारा से समझते हैं। अब देखो यहीं पे देखो हम जैसे इसको डी वी वन कर रहे हैं, डी वी वन। अब देखो ये केवल I one का फंक्शन होता तो हमने आपको कंडीशन बता दी कि हम कैसे करते, लेकिन ये I one और आई टू दोनों का फंक्शन है, तो जब भी हम अवकलन करेंगे या परिवर्तन करेंगे तो दोनों का एक एक बार लेंगे, एक को कांस्टेंट लेंगे फिर दूसरे का परिवर्तन करेंगे। तो देखो इसको लिखेंगे डी एफ वन, अब एक बार तो इसको I one के रेस्पेक्ट में करेंगे, सॉरी ऐसे लेंगे del F one del I one into D I one plus, अब देखो I one के रेस्पेक्ट में हमने इंटीग्रेट डिफ्रेंशिएट कर दिया इसको, अब इसको करेंगे डेल एफ वन बटे del I two into D I two, ऐसे करेंगे। तो देखो एफ वन जो है ना, एफ वन को हम क्या लिख सकते हैं, sorry V one, F one को क्या लिख सकते हैं, वी वन लिख सकते हैं, क्योंकि वी वन बराबर एफ वन किसका फंक्शन है, I one into I two. तो इन शॉर्ट एफ वन को हम वी वन लिख सकते हैं, तो यहाँ पे इसको वी वन भी लिख सकते हैं, इसको वी वन भी लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में यही चीज़ बताई गई आपको। जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो देखो डी वी वन बराबर, अब देखो ये डी एफ वन है और एफ वन को हम क्या लिख सकते हैं, वी वन लिख सकते हैं, और एफ टू को हम क्या लिख सकते हैं, वी टू लिख सकते हैं। तो देखो D V one, D V one बराबर देखो डेल एफ वन, और मतलब एक बार तो I one के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट तो, तो डेल एफ वन बटे del I one into D I one. अब दूसरा हम आई टू के, तो एफ वन को वी वन लिख सकते हैं, और दूसरा होगा डेल वी वन का फिर से आई टू के रेस्पेक्ट में करेंगे और इंटू डी आई टू। वैसे ही यहाँ पे डी वी टू करेंगे ना, तो डी वी टू ऐसे कैसे, एक बार I one का रेस्पेक्ट में डेल, डेल वी टू बटे del I one into D I one, फिर आई टू के रेस्पेक्ट में करेंगे डेल वी टू बटे del I two into D I two. तो ये इसका, आप जब B S C part second year में एक बुक चलती है आंशिक अवकलन, उसके अंदर आप ऐसे बहुत सारी परिस्थितियों से गुजरेंगे, तो ऐसा क्यों होता है ये वहाँ पे आपको बहुत ही बेटर अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। और हमने आपको बता दिया कि जब दो का फलन होता है तो एक को कांस्टेंट रखते हैं, दूसरे का करते हैं, फिर दूसरे को कांस्टेंट रखते हैं, फिर पहले का करते हैं डिफ्रेंशिएशन।
जब फंक्शन के रूप में हो। अब देखो इसको मान लेते हैं हम, जैसे मानने में क्या रखा है, कुछ भी मान सकते हैं, इसको जेड वन वन बोल देते हैं, इसको जेड वन टू, इसको जेड टू वन कर देते हैं और इसको कर देते हैं जेड टू टू। और ये जो परिवर्तन है इसको I one मान लेते हैं कैपिटल I, इसको परिवर्तन को कैपिटल आई टू बोल देते हैं, इसको बोल देते हैं, इसको भी I one, इसको बोल देते हैं आई टू। जब हम परिवर्तन न देख रहे हो तो ये हो जाएगा वी वन और ये हो जाएगा कैपिटल वी टू। तो देखो यही नीचे पढ़ रहे हैं हम, वोल्ट एम्पियर वी आई वक्र सरल रेखीय होने के कारण आंशिक अवकलनों का मान नियत होगा। मतलब जो आपने जब भी हम जैसे रेखीय प्रतिबाधा की यहाँ पे बात की है तो उसका वी आई जो वक्र है वो क्या होता है, सरल रेखीय होता है। और जब सरल रेखीय होता है ना तो आंशिक जो परिवर्तन होते हैं ना वो फिक्स होते हैं, नियत होते हैं। तो यही कह रहा है जब नियत होंगे तो उस कंडीशन में क्या बताया कि डेल वी वन बटे I one जो है इसको जेड वन वन बोल दिया, और डेल वी वन बटे आई टू इसको जेड वन टू बोल दिया, और वी टू बटे I one इसको जेड टू वन बोल दिया, और ये परिवर्तन है ये फिक्स होंगे तो इसको कैपिटल I one इसको कैपिटल आई टू बोल दिया। तो देखो ओवरऑल हमारे पास जो रिलेशन आया वी वन बराबर Z one one I one Z one two I two, V two बराबर आ गया Z two one I one और Z two two I two. तो देखो जेड वन वन इसको बोलेंगे जेड आई, अब क्यों बोलेंगे अभी नीचे आएगा ये, इसको बोल देते हैं जेड आर आई टू, और जेड टू वन को इसको बोलते हैं जेड एफ, तो जेड एफ I one, और जेड टू टू को बोलते हैं Z naught I two. Z F या जेड नोट या जेड आई या जेड आर क्यों बोलते हैं, अभी ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब देखो ये जो भी चीज़ें हमने इसको मानी है ना, एक एक टर्म को हम यहाँ पे इंट्रोड्यूस कराएंगे कि कौन सी टर्म का क्या मीनिंग निकल रहा है और ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सारी चीज़ें यहाँ पे। सबसे पहले ये इक्वेशन वन हम लेके चलें, इसको इक्वेशन दो बोल दो, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं कि इक्वेशन वन टू, वैसे हम सुविधा के लिए बता रहे हैं। जैसे इक्वेशन वन को कंसिडर करें, अब देखो आपको है ना जेड वन वन की वैल्यू चाहिए, तो जेड वन वन की वैल्यू करने के लिए आप ज्ञात करने के लिए आप क्या करेंगे, आई टू को जीरो कर दो तो ये पूरी टर्म ही ख़त्म हो जाएगी, फिर इसको I one का इसमें भाग दे देना, फिर जेड वन वन की वैल्यू हो जाएगी। अब देखो जब भी आई टू को जीरो करोगे या आई को जीरो करते हैं तो परिपथ कैसा होता है, खुला परिपथ, पहले भी बताया है। जब वी को जीरो करते हैं तो परिपथ कैसा है, शॉर्ट सर्किटेड या लघुपथित है।
तो देखो जेड वन वन की वैल्यू के लिए हमने क्या कर लिया, जेड आई बराबर Z one one. Z I क्यों बोला ये भी अभी बताएंगे। तो देखो वी वन बटे I one आ गया, देखो ये I one इसके बटे में जाएगा I one, तो यहाँ पे जो टर्म आ गया ना वी वन बटे I one बराबर जेड वन वन। और ये कब आ रहा है, जब आई टू क्या हो, जीरो हो, जब आई टू क्या हो, जीरो हो। अब सबसे पहले तो देखो वी वन बटे I one ये क्या है, वी वन निवेशी वोल्टता, I one निवेशी धारा। तो वी वन वोल्टता और धारा का जो अनुपात है ना वो हमेशा क्या बनाता है, प्रतिबाधा बनाता है, जिसे हम छोटी क्लासों में प्रतिरोध बोलते हैं। प्रतिबाधा की देखो प्रतिरोध तो केवल एक रेजिस्टेंस के कारण होता है, और प्रतिबाधा जो होती है ना वो उसके अंदर हम कैपेसिटर को भी लेते हैं और इंडक्टर को भी लेते हैं। उन सब के कारण प्रतिरोध, कैपेसिटर और इंडक्टर, इन तीनों के कारण जो प्रतिरोध उत्पन्न होता है ना उसको प्रतिबाधा बोलते हैं। जैसे हम वहाँ पे आपने बारहवीं क्लास में पढ़ा होगा प्रेरणिक प्रतिघात, धारतीय प्रतिघात, तो प्रतिघात मतलब वो प्रतिबाधा है। तो V one upon I one ये जो रेशियो है वो किसको बना रहा है, प्रतिबाधा को बना रहा है। और प्रतिबाधा कौन सी है, ये निवेशी है। देखो निवेशी वोल्टता और निवेशी धारा, ये क्या है, निवेशी प्रतिबाधा है। पहली चीज़ ये बात आपने बता दी। अब देखो आई टू ज़ीरो है मतलब परिपथ कैसा है, खुला है। परिपथ कैसा है, खुला है। अब परिपथ खुला तो है लेकिन कौन से टर्मिनल खुले हैं, निर्गत टर्मिनल खुले हैं। कौन से टर्मिनल खुले हैं, निर्गत टर्मिनल खुले हैं। तो देखो जेड आई, आई मतलब इनपुट, आई मतलब इनपुट, तो इसीलिए आई लिखा है इसको। तो एक एक चीज़ को यहाँ पे हमने इंट्रोड्यूस किया। तो जेड आई बराबर जेड वन वन बराबर वी वन बटे I one जब I two equals to zero हो। अब इस पूरी टर्म को कैसे इंट्रोड्यूस करेंगे, खुले परिपथ की, परिपथ खुला क्यों है, क्योंकि धारा का मान जीरो है। निवेशी प्रतिबाधा, खुले पथ की निवेशी प्रतिबाधा, जबकि कौन से टर्मिनल खुले हैं, यहाँ पे निर्गत टर्मिनल खुले हैं, अर्थात I two equals to zero. एक टर्म को हमने यहाँ पे इंट्रोड्यूस करा दिया। उसके बाद में है जेड आर या जेड वन टू। अब देखो हम पहले भी ये बता चुके हैं, जब आप, एक मिनट इसको इरेज कर लेता हूँ मैं, हम पहले भी आपको बता चुके हैं, आप वोल्टता तो ले रहे हैं वो निवेशी टर्मिनलों की और धारा ले रहे हैं वो निर्गत टर्मिनलों की। तो जब भी निवेशी और निर्गत की जो बात होगी ना, तो ये मतलब अंतरित प्रतिबाधा हो जाएगी। अंतरित प्रतिबाधा, कौन सी प्रतिबाधा? अंतरित प्रतिबाधा। अब अंतरित प्रतिबाधा में भी एक होता है उत्क्रम अंतरित प्रतिबाधा, एक होता है अग्र अंतरित प्रतिबाधा। देखो यहाँ पे वोल्टता पीछे है और धारा आगे है, तो इसको बोलेंगे उत्क्रम अंतरित प्रतिबाधा। और जब वोल्टता आगे हो जाए और धारा पीछे रह जाए तो उसको बोलते हैं अग्र अंतरित प्रतिबाधा, मतलब वोल्टता आगे चल रही है। तो ये कैसी है? सबसे पहले तो देखो कौन सी है अंतरित प्रतिबाधा है, उत्क्रम अंतरित प्रतिबाधा भी। अब देखो आई टू जीरो है, मतलब धारा जीरो है, तो परिपथ कैसा है? खुला है। अब परिपथ खुला है तो कौन से टर्मिनल खुले हैं? निवेशी टर्मिनल खुले हैं। क्यों निवेशी टर्मिनल खुले हैं? क्योंकि आई वन जीरो है। आई वन क्या है? निवेशी धारा, अर्थात I one equals to zero. ये जेड आर के इंट्रोडक्शन हो गया, इंट्रोडक्शन हो गया। इसके बाद में बात करते हैं जेड टू वन, इसको जेड एफ भी बोलते हैं। अब देखो वी टू बटे आई वन, मतलब वोल्टता आगे है धारा पीछे है, प्रतिबाधा बना रहा है। वी वन वोल्टता धारा का अनुपात प्रतिबाधा बना रहा है। तो जब वोल्टता आगे है और धारा पीछे है तो वी टू बटे आई टू, तो इसको बोलते हैं अग्र अंतरित प्रतिबाधा। अब देखो आई टू जीरो है तो परिपथ कैसा है? खुला परिपथ है। खुला परिपथ है तो कौन से टर्मिनल खुले हैं? निर्गत टर्मिनल खुले हों, अर्थात I two equals to zero. तो ये आप सारे आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहे होंगे, उम्मीद करता हूँ। और जो लास्ट जेड टू टू है उसको हम यहाँ पे इंट्रोड्यूस करा रहे हैं। जेड टू टू, इसको जेड नोट भी बोलते हैं। जेड ओ, जेड नोट या जेड ओ, ओ मतलब आउटपुट, आउटपुट मतलब निर्गत। अब देखो जेड टू टू है वी टू बटे आई टू, वी टू बटे आई टू प्रतिबाधा है। अब प्रतिबाधा देखो निर्गत वोल्टता निर्गत धारा, तो मतलब निर्गत प्रतिबाधा हो गई। निर्गत वोल्टता और निर्गत धारा का जो अनुपात क्या है? निर्गत प्रतिबाधा। अब देखो आई वन जीरो धारा जीरो, मतलब परिपथ कैसा है? खुला है, तो खुले परिपथ की निर्गत प्रतिबाधा। अब आई वन जीरो परिपथ तो खुला है, लेकिन टर्मिनल कौन से खुले हैं? टर्मिनल कौन से खुले हैं? आई वन जीरो अर्थात निवेशी टर्मिनल खुले हों। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम वायु प्राचल के बारे में पढ़ेंगे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी बताएं, ताकि मिनिमम टाइम में हम अच्छे मार्क्स अचीव कर सकें और सफलता की ओर आगे बढ़ सकें। तो तब तक के लिए आपको नमस्कार और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को मोटिवेट करें ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट को बेनिफिट मिले, हम तो यही कहना चाहेंगे। और नमस्कार, जय हिंद।